नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या महात्मा गांधी नहीं चाहते थे कि इजराइल नाम का भी कोई देश बने। ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ये आर्टिकल आता है, वहाँ पर महात्मा गांधी के जो पॉइंट ऑफ व्यू थे, जो विचार थे इजराइल देश को लेकर, तो उनको उनको क्या लग रहा था उस वक्त, क्योंकि ऑब्वियसली तब नया वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ था, वर्ल्ड वॉर टू के दौरान जो है वहाँ पर एक तरीके से खदेड़ा जा रहा था यहूदियों को अपने ही देश से। तो क्या महात्मा गांधी के दिल में बिल्कुल भी यहूदियों के लिए सद्भावना नहीं थी कि भाई एक जो कम्युनिटी है, एक पर्टिकुलर रिलीजन को मानती है, उस रिलीजन को लेकर वहाँ के लोगों के ऊपर उत्पीड़न हो रहा है, उनको अपने ही देश से निकाला जा रहा है और उनको एक अलग देश फिलिस्तीन देश में जाकर बसाया जा रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉइंट ऑफ व्यू जो है महात्मा गांधी के निकल कर आते हैं फिलिस्तीन को लेकर, इजराइल को लेकर, यहूदियों को लेकर। इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है कि Palestine और इजराइल या फिर कहें कि गाजा पे हमास वर्सेस इजराइल हुआ हुआ है। इजराइल कैसे हावी हुआ पड़ा है हमास के ऊपर, गाजा के ऊपर जैसे वो अटैक कर रहा है, क्योंकि उसको अपने सिटीजन जो है वापस चाहिए। ऑब्वियसली आपको पता है कि हमास ने एक तरीके से एक आतंकी हमला करके इजराइल के जो नागरिक हैं उनको किडनैप कर लिया, अपने साथ लेके होस्टेज बना लिया। तो यहाँ पर इजराइल ने कुछ टाइम के लिए, हफ्ते के लिए तो एक तरीके से साइलेंस रखा था, ये एक ताकि एक कॉरिडोर बन सके, ताकि वो अपने नागरिकों को वापस ले सके। लेकिन वो जैसे ही खत्म हुई फिर वापस इन्होंने अटैक वापस स्टार्ट कर दिया। तो इन चीज़ों को लेकर एक आर्टिकल आता है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर, जहां पर महात्मा गांधी जी के पॉइंट ऑफ व्यू भी रखे जाते हैं कि वो क्या चाहते थे कि Palestine जो है वो एक देश है, उसके ऊपर यहूदियों को थोपा जाए। यहाँ पर ये आर्टिकल आता है। तो मैं ये पहले बता देता हूँ, देखो बोल मैं रहा हूँ, शब्द मेरे नहीं हैं, शब्द इंडियन एक्सप्रेस के हैं। तो कहीं आप बोलो कि ये तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, मैं बस आप लोगों को अवगत करा रहा हूँ कि महात्मा गांधी जिनको हम इतना मानते हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू क्या थे। खैर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक पत्रिका आती थी महात्मा गांधी ने जो स्थापित की थी, साप्ताहिक पत्रिका थी, उस पत्रिका का नाम था हरिजन। वहां पर वो क्या करते थे कि अपने नियमित रूप से जो विभिन्न विषय हैं, जो टॉपिक हैं, उनके ऊपर अपने विचार रखते थे। ठीक उसी पत्रिका में 26 नवंबर 1938 को हरिजन की जो पत्रिका है वहां पर उन्होंने अपने विचार रखे। उन्होंने अब उस पत्रिका में लिखा था 26 नवंबर 1938 में कि फिलिस्तीन जो देश है वो उसी तरह अरबों का है, यानी जो अरब है वहां पर हम ओके, क्या हो गया, जो अरब हैं वहां के लोगों को हम अरब ही कहते हैं, तो उसी तरह अरबों का है जैसे इंग्लैंड, इंग्लैंड किनका है भाई, अंग्रेजों का है, फ्रांस किनका है, फ्रांसीसियों का है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि जो फिलिस्तीन है वो किसी और का हो सकता है। ये अपने विचार उन्होंने रखे थे 26 नवंबर 1938 की हरिजन नामक पत्रिका के अंदर। फिर उसके बाद महात्मा गांधी का एक आर्टिकल आता है The Jews करके।
ये जो आर्टिकल आता है ना, इस आर्टिकल को लेकर काफी ज्यादा लोगों में डिबेट हुई। कुछ लोगों ने कहा कि महात्मा गांधी को एक्चुअल में पता ही नहीं है कि वहां क्या हो रहा है, यहूदियों के ऊपर कैसे उत्पीड़न हो रहा है, कैसे उनको मारकर भगाया जा रहा है। वो बहुत भोले हैं, उनके भोलेपन का प्रमाण है ये The Jews article, कुछ लोगों ने ये कहा। बाकी कुछ लोगों ने ये कहा कि महात्मा गांधी अपने अहिंसा के प्रति इतने प्रतिबद्ध हैं कि उनको परिणामों की कोई परवाह ही नहीं है, वो चाहते हैं कोई भी परिणाम निकल जाए लेकिन वो अहिंसा का रास्ता नहीं छोड़ेंगे। तो ये कुछ लोगों के विचार हैं। तो The Jews में क्या बात लिखी गई हम इसको भी देखने वाले हैं। तो ये कुछ चीजें हो गई कि वहां पर या पॉइंट ऑफ व्यू क्या है महात्मा गांधी के, आपको स्टार्टिंग में जो पता चल जाता है। खैर अब आगे चलते हैं। यहूदियों के प्रति उनकी सहानुभूति अगर हम बात करें तो देखिए गांधी जी जो हैं वो यहूदियों लोगों पर जो उनके धर्म के कारण एक उत्पीड़न हो रहा था उससे बहुत अच्छे से सचेत थे और उनकी सहानुभूति भी रखते थे कि भाई ऐसा नहीं है कि आप सोचें कि यार महात्मा गांधी को ये नहीं दिख रहा था कि भाई जो यहूदी हैं उनको उनके धर्म के प्रति जो वो एक धर्म मानते हैं इसलिए उनको कैसे वहां पर उत्पीड़न हो रहा है उनके ऊपर, कैसे उनके ऊपर अत्याचार किया जा रहा है। उन्होंने एक बात भी लिखी थी, मेरी पूरी सहानुभूति जो है यहूदियों के साथ है, वे ईसाई धर्म में अछूत हैं। जैसे कि इन्होंने लिखा कि हिंदुओं में जैसे अछूत होते हैं, छुआछूत अछूत आपने देखा भी होगा, तो वैसे ही ईसाई के अंदर भी अछूत ये जो हैं वो यहूदी हैं, ये बात उन्होंने लिखी थी। और ये दोनों एक समान ही, यानी कि हिंदुओं में जो अछूत हैं और ईसाइयों के अंदर जो यहूदी अछूत हैं वो एक तरीके से बहुत एक रूप से समान है। और जो अछूत अछूत करने वाले जो लोग हैं वो इसको सही कैसे ठहराते हैं, वो धार्मिक या धर्म के आधार पर इनको सही ठहराने का सहारा लेते हैं। उनके साथ जो अमानवीय व्यवहार किया गया, गांधी जी ने अपने The Jews article में ये चीजें लिखी थी। उन्होंने ये भी लिखा था कि इतिहास में यहूदियों के जर्मन उत्पीड़न से कोई तुलना नहीं की जा सकती, यानी कि ऐसा कोई आ, मतलब कि आप कह नहीं सकते कि इससे बड़ा कोई अत्याचार हुआ है किसी के खिलाफ जितना कि जर्मन में यहूदियों के खिलाफ हुआ था। और उस समय 1939 में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत से पहले एडोल्फ हिटलर जो था उसको शांत करने की जो नीति थी ब्रिटेन की, वो काफी ज्यादा चिंता व्यक्त करती, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसा काम किया नहीं था कि एडोल्फ हिटलर ऐसा काम ना करे कि वहां पे लोगों को या यहूदियों को मार कर ना भगाया जाए। जैसे कि आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर वन जब खत्म हुआ था, जर्मनी की हार हुई थी। अब जर्मनी की हार हुई थी तो ऑब्वियसली वो लोग अपने अंदर खंगाल लेंगे कि भाई हमारी हार क्यों हुई, तो एडोल्फ हिटलर वहां पे निकल कर आता। तो ये सब चीजें वहां पर ऐसे बताई जाती हैं कि जो आपकी सत्ता में बैठे थे उस वक्त यहूदी जो है यानी कि जूइश जो थे वो उस वक्त सत्ता में थे, आपकी सत्ता में जो लोग हैं उन्होंने जानबूझकर आपके देश को हराया। ये जो चीज जो है वो जर्मन के अंदर फैलाई गई। वहां पर क्या हुआ, जैसे ये चीजें फैली तो यहूदियों के प्रति एक तरीके से अत्याचार वहां पर स्टार्ट हो जाता है, उनका उत्पीड़न स्टार्ट हो जाता है, उनको देश से निकालना स्टार्ट हो जाता है।
तो ये चीजें हैं। तो वहां पर आपको पता है कि देखिए 1939, 19 की ये दशक की बात है कि वहां पर जब ब्रिटेन में, ब्रिटेन का राज हुआ करता था पूरे भारत, पूरे भारत क्या पूरे देश के ऊपर, वो देश क्या कह रहा हूँ पूरी दुनिया के ऊपर, तो वहां पर उन्होंने क्या कहा था ब्रिटेन ने कि हम टेंशन ना लीजिए, हम आप लोगों को एक अलग से देश देंगे। तो फिलिस्तीन करके जो देश था वह कहा गया था कि वहां पर यहूदियों को बसाया जाएगा। तो ये एक एडिशनल चीज मैंने आप लोगों को बताई। गांधी जी ने लिखा, अरे ये चल रहा है ना, गांधी जी ने लिखा अगर मानवता के नाम पर, गांधी जी ने अपने ही एक इसी आर्टिकल के अंदर लिखा कि अगर मानवता के नाम पर, ह्यूमैनिटी के नाम पर, ह्यूमैनिटी के लिए अगर कोई युद्ध सही भी है, वो कहने मान लो कोई युद्ध हो रहा है और वो उसे हमें सही भी ठहराना है अगर वो मानवता के नाम पर हो रहा है, तो यहाँ पर जर्मनी के खिलाफ अगर उत्पीड़न को रोकने का अगर वो युद्ध होगा तो उसे सही ठहराया जाएगा। मतलब कि कि यहूदियों को ऑब्वियसली देश से निकाल रहे थे, उनके खिलाफ यहूदियों के ऊपर उत्पीड़न हो रहा था, तो एक पर्टिकुलर जाति के एक कम्युनिटी के ऊपर उत्पीड़न किया जा रहा था, उस उत्पीड़न को रोकने के लिए अगर कोई युद्ध हो रहा है मानवता के लिए तो वो सही ठहराया जाएगा। गांधी जी ने इसको सपोर्ट किया था। तो सोचिए जो अहिंसा को इतना मानते हैं वो यहाँ पर इतनी बड़ी बात बोल देते हैं। अब यहाँ पर आप सोचेंगे कि यार इतना सपोर्ट कर रहे हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि देश बनने के खिलाफ थे। अभी आएंगी चीजें धीरे धीरे, वो चीजें भी आएंगी आपके सामने। तो अब देखिए अरबों के लिए उनकी चिंता, और फिर भी महात्मा गांधी ने कहा जो फिलिस्तीन है उनकी काफी ज्यादा देखिए सहानुभूति है उनको, ऐसा नहीं कि सहानुभूति नहीं थी। उन्होंने कहा कि देखिए फिलिस्तीन में जो आप जूइश स्टेट यानी कि जो देश बना रहे हैं वो उनका समर्थन नहीं करते, इन्होंने साफ बोल दिया, जिसकी योजना पहले से बनाई जा रही थी। मैंने कहा ना कि ब्रिटेन ने दाव, मतलब कि वादा कर दिया था जूइश लोगों से कि आप टेंशन ना लीजिए, आपको एक देश हम बना के दे देंगे, आप वहां जाकर बस जाइए। तो आप देखेंगे 1946 में ये फिलिस्तीन हुआ करता था, ये हरा हरा है, फिर ये सफ़ेद सफ़ेद जो इजराइल है, फिर 1947 के वहां पर यूएन प्लान के अकॉर्डिंग ये जो आप देखेंगे ये इजराइल हो गया, फिलिस्तीन हो गया। फिर 1967 में आप देखेंगे, अब 2010 में आप देखेंगे, अब 2023 के अंदर आप देखेंगे तो और ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सब चीज़ें हैं। गांधी जी ने लिखा था कि यहूदियों को अरबों पर थोपना बहुत ज़्यादा गलत है और अमानवीय है। देखिए आप कहीं ना कहीं जो अरब हैं उनके अभिमान को ठोस पहुंचा रहे हैं, उनकी मानवता के खिलाफ ये अपराध होगा। देखिए ताकि फिलिस्तीन को आंशिक या पूर्ण रूप से यहूदियों के लिए एक राष्ट्र यानी नेशनल होम बनाना, वो रूप से बहाल कर जाए, ये काफी ज्यादा बहुत ज्यादा गलत होगा। ये महात्मा गांधी के विचार थे। उनके जो विरोध थे वो दो प्रमुख मान्यताओं पर आधारित थे। पहला ये कि फिलिस्तीन पहले से ही अरब फिलिस्तीनियों का घर था। भाई किसका घर था? ऑब्वियसली फिलिस्तीन का ही तो घर था। और यहूदियों की बसावट जिसे ब्रिटेन ने सक्रिय रूप से सक्षम किया, मतलब कि ऑब्वियसली इसको बसाने के पीछे कौन था, यहाँ पर जूइस क्यों आए और बाकी तो देश थे ना, वहां क्यों नहीं गए? क्योंकि यह ब्रिटेन इसको समर्थन कर रहा था, ब्रिटेन का यहाँ पर कब्जा हुआ करता था, उन्होंने कहा कि आप यहाँ जाके रह लीजिए। तो ये कहा कि ये फंडामेंटली एक तरीके से वॉयलेंट, फंडामेंटली वॉयलेंट है, आप गलत कर रहे हैं, मौलिक रूप से हिंसक है ये। ये थे ये महात्मा गांधी के पहला पॉइंट ऑफ व्यू जो उन्होंने रखा।
फिर उन्होंने लिखा कि कोई धार्मिक कार्य फिलिस्तीन लौटने वाले यहूदियों का संगीन या बम की सहायता से तो नहीं किया जा सकता। गांधी जी ने लिखा था कि यहूदी केवल अरबों की सद्भावना, मतलब कि जो अरब हैं उनके एक काइंड नेचर के कारण, उनके गुडविल के कारण आप वहां रह सकते हैं, ना कि आप ब्रिटेन आपको वहां बसाना चाह रहा है, ब्रिटेन की वहां पर एक तरीके से राजशाही है, वहां पर उनके कॉलोनियल हैं, तो इसलिए ब्रिटेन वहां बसाएगा, इसलिए नहीं जाना चाहिए वहां पर। दूसरा गांधी जी का पॉइंट ऑफ व्यू थे कि वो महसूस करते हैं कि अरे यहूदी मातृभूमि का विचार दुनिया में कहीं और अधिक अधिकारियों अधिकारों की जो लड़ाई हो रही है उनके विरोधाभासी था। मतलब कि आप देखिए, आप एक तरफ कह रहे हैं कि आप यहूदियों को एक फिलिस्तीन में बसा रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें जो थी वो दुनिया के अंदर हो रही थी, आप उसके ऊपर गौर करिए ना, आप यहाँ पर किन चीज़ें गौर कर रहे हैं। यदि यहूदियों के पास फिलिस्तीन के अलावा कोई घर नहीं है तो क्या वे दुनिया के अन्य हिस्सों को छोड़ने के मजबूर होने के विचार को पसंद करेंगे जहां वे बसे हैं? गांधी ने यह लिखा था, यह कहते हुए कि राष्ट्रीय घर के लिए यहूदियों का दावा तो यहाँ पर यहूदियों जर्मन निष्कासन के लिए एक ठोस औचित्य प्रदान करता है। मतलब कि आप कहते हैं, अरे आप कहते हैं कि यहूदियों को फिलिस्तीन में बसाया जा रहा है, अगर उनको फिलिस्तीन में बसाया जा रहा है तो एक तरीके से बहुत ज़्यादा गलत है। तो यहाँ पर ये इस चीज़ को भी ठीक ठहरा देता है कि यहूदियों का सही ढंग से जर्मन से निष्कासन होना एक काफ़ी ज़्यादा सही कदम था। ये एक तरीके से इन्होंने बात बोली थी महात्मा गांधी ने। अब भारत की विदेश नीति क्या है, इसको भी हम समझ लेते हैं। देखिए, महात्मा गांधी जो है वो उनकी तरह अरब की जो दुनिया है, अरब दुनिया के जो भी नेता हैं वो इस साम्राज्यवाद जो नीति थी ब्रिटेन की उसके एक तरीके से वो खिलाफ ही थे। और 1917 के बालफोर जो घोषणा से काफ़ी ज़्यादा भयभीत थे, जिसमें ब्रिटिश शासन देश में यहूदियों को एक मातृभूमि देने का वादा किया गया था। ब्रिटिश लेखक आर्थर कोएस्टर जो एक स्वयं यहूदी थे, उन्होंने घोषणा के बारे में लिखा था, एक राष्ट्र ने गंभीरतापूर्वक दूसरे राष्ट्र को तीसरे के देश का दर्जा होने का वादा किया, यानी कि ब्रिटेन ने फिलिस्तीन के ऊपर इजराइल देश का होने का वादा किया। ये एक खुद यहूदी ये बात लिखते हैं। गांधी की राय जवाहरलाल नेहरू पर काफी ज्यादा प्रभाव डालती थी। वो नेहरू के ऊपर आप देखेंगे, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के ऊपर, वो स्वयं साम्राज्यवाद विरोध के ऊपर साथ ही साथ मतलब वो एंटी इंपीरियलिज्म के तो थे ही, मतलब कि साम्राज्यवाद के तो खिलाफ थे ही। दशकों तक स्वतंत्र भारत की विदेश नीति को एक शेप देने का काम किया था महात्मा गांधी के विचार ने, क्योंकि वो प्रभाव पड़ रहे थे जवाहरलाल नेहरू के ऊपर। भारत ने संयुक्त राष्ट्र का प्रस्ताव हुआ था 181 का क्लोज दो, उसके खिलाफ मतदान किया था। खिलाफ मतदान क्यों किया था? क्योंकि यहाँ पर यह बात बोली गई थी कि फिलिस्तीन को यहूदी और अरबों के बीच जो है वो विभाजित किया जाए, जिसे नवंबर 1947 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपनाया गया था।
जबकि इजराइल को भारत ने 1950 में एक देश होने की मान्यता दी थी। आधिकारिक राजनयिक संबंध उन्नीस सौ बानवे तक स्थापित नहीं हुए थे, जब पीवी नरसिम्हा राव की जो प्रधानमंत्री थे उनकी सरकार थी। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है कि क्या महात्मा गांधी खिलाफ थे, क्यों खिलाफ थे, क्या रीज़न थे, ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। वीडियो पसंद आई है तो बेशक मुझे कैसे बता सकते हैं, वीडियो को लाइक करके, कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने विचार वहाँ रख के। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, फिर भी एक बार और बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video.